दोस्तों नमस्कार। आज हम टू प्लाई के ऊन से अलग अलग रंग में Thalposh बनाना बताएंगे और उसमें हम फोर प्लाई का भी ऊन लगाएंगे। तो इसमें हम दो crosia रखे हैं, एक छः नंबर की और एक नौ नंबर की। तो पहले टू प्लाई के ऊन से हम शुरू करते हैं। पहले हम गांठें लेंगे और फिर दस चेन लेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। दस चेन ले करके हमें इसे राउंड कर लेना है ऐसे, और फिर चार चेन लेना है। एक दो तीन चार। चार चेन लेने के बाद हमें इसमें पफ बनाना है ऐसे। एक दो तीन चार और ये पाँच, ऐसे इसे फिर बीच में हमें दो चैन देना है, एक दो, और फिर पफ बनाना है। ऐसे ही हमें इसमें बारह पफ बनाने हैं। तो बारह पफ हम बना करके अभी दिखाते हैं। ये देखिए, ये हमने ऐसे बारह पफ बना करके धागा कट कर लिया है। अब यहाँ हम दूसरा कलर लगाएंगे। तो दूसरा कलर भी हम यहीं से शुरू करते हैं। ऐसे हम बांध लेंगे। इसमें बांधने के बाद इसमें भी हमें पफ बनाना है, पफ के ऊपर फिर ऐसे एक दो तीन चार और ये पाँच। देखिए ऐसे हमने पफ बना लिया। फिर उसके बाद दो चैन लेंगे और फिर इसी में हमें फिर एक और पफ बनाना है। देखिए ऐसे दो पफ बन गया। फिर दो चैन लेंगे और फिर दूसरे वाले चैन में हम फिर पफ बनाएंगे। ऐसे ही हर चैन में हमें दो दो पफ बनाने हैं। चलिए ये राउंड भी पूरा करके दिखाते हैं अभी। देखिए ये हमने इसे भी बना करके यहाँ तक और कट कर लिया है। तो अब चलिए अब हम इसमें कुछ और डिजाइन डालना है, तो इसलिए अब पफ अलग से बनाएंगे हम। तो पहले हम गांठें ले लेंगे ऐसे, फिर पांच चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच। पांच चैन लेने के बाद इसे हम राउंड कर लेंगे और ऐसे। उसके बाद इसमें हम पफ बनाएंगे। तो जैसे चार चैन के बराबर हमें पफ ऐसे खींच लेना है और ऐसे हम चार बार धागे को ऐसे निकालना है ऐसे। ये हमारा ये एक पफ बन गया। बीच में दो चैन लेंगे, एक दो, और फिर एक और पफ इसी में बनाएंगे। देखिए ऐसे, और फिर इसे भी ऐसे बांध लिए। अब देखिए ऐसे बीच में हमारा ये पफ बन गया। तो इसे अब हम ऐसे पलट लेंगे। पलट करके फिर इसमें सिंगल क्रोशिया ऐसे ये किनारे हो गया, इसलिए हम इसमें सिंगल क्रोशिया से इसे बांध लेंगे और फिर ऐसे लंबा फिर धागा खींचेंगे और इसी में पफ बनाएंगे। ऐसे ही हमें चार बार धागे को खींचना है और फिर दो चैन लेना है और फिर फिर पफ बनाना है। तो चलिए ऐसे ही बनाना बनाते हैं। ऐसे ही हम दस लाइन होना चाहिए हमारा पफ, हमारा दस लाइन होना चाहिए। देखिए ऐसे बनाया, फिर पफ को ऐसे घुमा लिए और फिर ऐसे सिंगल क्रोशिया से बांधे और फिर ऐसे ही धागे को खींच के फिर पफ बनाएंगे और हमारा ये ऐसे पफ बन करके तैयार होगा। ऐसे ही दस हम बना करके दिखाते हैं। देखिए ये हमने दस पफ बना लिया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। ये ऐसे बना करके और फिर इसे ऐसे घुमा लेंगे। उसके बाद से यहाँ हम ये धागे को कट कर देंगे। यहाँ खींच के बांध के इसे कट कर देते हैं। ये हमने ऐसे धागे को कट कर लिया है। ऐसे ही हमने अलग-अलग रंगों में ये ऐसे बना लिया है। सबकी लंबाई दस-दस ही पफ रहना चाहिए इसमें। इसमें हम ऐसे किनारे में इसे लगाएंगे।
ऐसे। तो अब चलिए इसे जोड़ना बताते हैं कि कैसे हम जोड़ेंगे। चलिए अब इसमें हम ये पफ को जोड़ेंगे। तो चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए ये हम इसमें ऐसे पफ बना लेंगे पहले। देखिए ऐसे पफ हमने बनाया। अब फिर इसमें हम यहाँ पर एक चैन ले लेंगे और फिर ऐसे इस पफ को ऐसे बीच से ऐसे डाल के और इसी में जोड़ लेंगे। ऐसे खींच के निकालेंगे और फिर जोड़ लेंगे। फिर एक चैन देंगे और फिर जिसमें हमने पफ बनाया है इसी में हमें फिर पफ बनाना है ऐसे। देखिए ऐसे हमने पफ बना लिया, ये हमारा पफ बन गया। अब फिर यहाँ हम दो चैन लेंगे, एक दो, दो चैन लेने के बाद फिर दूसरे वाले में हम पफ बनाएंगे, ये बगल वाले में ऐसे। देखिए ये हम ऐसे पफ बना लिए। फिर एक चैन लेंगे और फिर अब दूसरा कलर हम लगाएंगे। तो ये दूसरे कलर को हम ऐसे लेंगे और ऐसे बीच से क्रोशिया डाल के ऐसे हम इसको बांध के फिर एक चैन लेंगे और फिर इसी में फिर हमें बनाना है पफ। ऐसे ही हम अलग-अलग कलर में लगाएंगे। देखिए फिर बीच में दो चैन लेना है, एक दो, और फिर इसमें पफ बनाएंगे। ऐसे ही हम इसके बाद फिर ये पिंक लगाएंगे, फिर ब्लू लगाएंगे, फिर ग्रीन लगाएंगे। ऐसे ही पूरा राउंड करके हम दिखाते हैं। ये देखिए ये हम ऐसे जोड़ते हुए पूरा आ गए हैं। अब यहाँ हम इसे ज्वाइंट कर देंगे। इसमें हमारा टोटल चौबीस पफ बना है और लगा है इसमें। तो आप बारह से शुरू करेंगे, बारह पफ से, तो आपका इतना लग जाएगा। देखिए यहाँ बांध के और इसे हम कट कर देते हैं।
अब ये पतले वाले क्रोशिया का कोई काम नहीं है। अब यहाँ हम मोटे वाले का यूज करेंगे। देखिए ये हमारा ऐसे लरी तैयार हो गया है ऐसे। अब इसे हम ये फोर प्लाई के ऊन से अब इसमें बिनना शुरू करेंगे। देखिए अगर आप इसे टू प्लाई के ऊन से भी बनाना चाहती हैं, ये बीच का जो भाग है तो बना सकती हैं, और फोर प्लाई के भी ऊन से आप, और जो हम इसमें पफ थोड़ा बड़ा बड़ा किए हैं उसमें आप कम लेंगी। तो ये देखिए हमने गांठें ले ली है। अब ऐसे गांठें ले करके हम यहाँ ज्वाइंट करेंगे ऐसे। देखिए अब इसके बाद हमें चैन लेना है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ हमने पाँच चैन लिया ये हमारे। फिर हम दूसरे पफ में ऐसे इसे सिंगल क्रोशिया से ज्वाइंट कर देंगे। फिर पांच चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और फिर ऊपर वाले पफ में हम ज्वाइंट करेंगे। फिर एक दो तीन चार पाँच, फिर इसके ऊपर वाले में। अब इसके बाद हमें यहाँ फैलाव चाहिए तो यहाँ हम छः चैन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। Thalposh ऊपर जाएगा तो बढ़ते हुए में जाएगा, तो ये फैलाव चाहेगा, इसलिए यहाँ पर हम छः चैन ले रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर इसके ऊपर हमें देखिए ये हमने एक दो तीन पाँच चैन लिया है, एक दो तीन चार पाँच छः, सॉरी यहाँ हमें फिर छः चैन लेना है। ये देखिए यहाँ हमने पांच चैन तीन लाइन बनाया, फिर एक दो तीन, तीन हमने फिर छः चैन का बनाया और फिर उसके बाद से सात चैन बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात। यहाँ हम ये देखिए सात चैन हो गया। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हो गया हमारा, दो हो गया सात का। फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हम तीन तीन सात सात सॉरी तीन तीन हम पफ, तीन लाइन पफ में चैन हम बदल रहे हैं। फिर यहाँ आठ पफ, यहाँ हमें आठ चैन लेना है। आप ऐसे ही जितना बड़ा बनाना चाहेंगी वैसे ही चैन हमें बढ़ा करके लेना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर हम आ गए हैं सबसे ऊपर में, तो इसे ऐसे ज्वाइंट कर लिए। ध्यान दीजिएगा, यहाँ हमने एक दो तीन, तीन लाइन हमने पफ में पाँच पाँच चैन लिया, फिर तीन लाइन छः छः चैन लिया, फिर तीन लाइन सात चैन लिए हैं और एक फिर आठ। अब यहाँ फिर तीन चैन लेते हैं। अब देखिए यहाँ हमें पफ बनाने हैं ऐसे। ये हमने दो दो का यहाँ पफ बनाना है। देखिए ऐसे पफ बनाया। फिर उसके बाद हम यहाँ चैन लेंगे, पांच चैन, तीन चार पाँच, पांच चैन लेने के बाद जो यहाँ पफ को हमने बांधा है वहीं पर इस चैन को हम बांध देंगे ऐसे, और फिर इसी में हमें पफ बनाना है और ऐसे ही चैन लेना है। तो हम पांच पफ इसमें बना करके अभी दिखाते हैं। देखिए हमने ऐसे इसमें पांच पफ बना लिए हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब यहाँ हम फिर तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और यहाँ पफ के ही सामने हम यहाँ बांध देंगे। देखिए अब इसके बाद जैसे हमने इधर चैन लिया था आठ सात छः, वैसे ही हमें फिर घटाते हुए हमें अब लेना है। तो यहाँ हमने आठ लिया है, यहाँ सात लिया है, वैसे ही इधर भी हम आठ लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और फिर यहाँ हम बांध देंगे।
और ऐसे ही फिर यहाँ सात लेंगे। चलिए नीचे तक आते हैं तब फिर देखिए ये हम ऐसे बीनते हुए यहाँ नीचे तक आ गए हैं। तो अब यहाँ हम जहाँ से हम पफ जॉइंट किए हैं वहीं पर हम पहले ये सिंगल क्रोशिया से इसे बंद करेंगे। फिर उसके बाद एक दो दो चैन लेकर फिर दूसरे वाले ये बीच में जो पफ बना है और दो चैन लिए हैं उसी बीच में हमें इसे भी फिर बांधना है। फिर दो चैन लेना है, एक सॉरी एक ही चैन लेना है हमें और यहाँ फिर बांध लिए। ठीक है, ऐसे बांध के फिर हम यहाँ अब इसे जोड़ना है हमें। तो देखिए कैसे हम जोड़ते हैं। पहले एक दो, दो चैन लेंगे और फिर इसमें ये जो चैन है इसी में हम ऐसे फंसा के और ऐसे इसे बांध लिए। फिर एक दो, दो चैन लेकर फिर इस पर पफ में हम यहाँ बांध लेंगे। फिर एक दो, दो चैन लेकर फिर दूसरे वाले में हम बांधेंगे ऐसे ही। देखिए फिर एक दो, दो चैन लेकर फिर ऊपर पफ में हम सिंगल क्रोशिया से बांध लेंगे। ऐसे हो गया। ऐसे ही हमें फिर एक दो, ये तीसरा वाला हम बना रहे हैं तो इसमें हम दो ही चैन लेंगे। देखिए एक दो, दो चैन ले करके हमने यहाँ पफ में बांध लिया। बांधने के बाद अब यहाँ हम तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, तीन चैन ले करके फिर इसमें हम ये जो छः हम बिने हैं, छः डबल क्रोशिया सॉरी छः चैन बिने हैं, उसी में हम अब बांध रहे हैं। तो यहाँ हमें तीन चैन लेना है और फिर तीन चैन लेकर के बांध के और फिर तीन चैन लेना है ऐसे, और फिर ऊपर वाले पफ में जोड़ देना है ऐसे। और फिर उसके बाद से एक दो तीन, तो देखिए ये हमारा ऐसे जुड़ेगा। और जहाँ सात चैन हम लिए हैं वहाँ चार चैन बीन करके हमें बांधना है।
देखिए एक, ये हमारा कितना हुआ, तीन तीन छः, ये हमारा छः चैन वाला अभी बना रहा है, तो यहाँ हम तीन चैन लेंगे। और फिर अब यहाँ सात पर आ गए हैं, ये सात वाले पर, तो फिर हम यहाँ चार चैन लेंगे, एक दो तीन चार, चार चैन लेकर के फिर हम इसे ऐसे बांध लेंगे। फिर एक दो तीन चार, फिर इसे भी ऐसे ही, फिर एक दो तीन चार और फिर एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। अब यहाँ सबसे ऊपर आ गए हैं तो यहाँ हम पांच चैन लेंगे। देखिए अब यहाँ सात वाला भी हमारा पूरा हो गया, ये आठ वाला आ गया, तो एक दो तीन तीन चार पाँच, यहाँ ऐसे एक दो तीन चार पाँच। अब जैसे हमने ऊपर पफ बनाया है वैसे ही यहाँ फिर पफ बना लेंगे, एक दो तीन चैन लेकर के। और ये हमारा ऐसे ही Thalposh पूरा राउंड बनेगा। देखिए तो चलिए अब बना करके दिखाते हैं। देखिए ये हम अपना पूरा राउंड पूरा कर लिए हैं। अब यहाँ लास्ट हम जॉइंट देंगे। देखिए यहाँ अगर आपको सिकुड़न लगता है तो आप चैन बढ़ा लीजिएगा। जैसे हमने तीन तीन पर बताया था, यहाँ जैसे तीन लाइन हमने पाँच पाँच का बताया था, तो आप ये दो लाइन पाँच का कीजिए, दो लाइन सात का, और फिर दो लाइन आठ, दो लाइन दस, दो लाइन बारह, बारह चैन, ऐसे ही बारह चैन, दस चैन, आठ चैन, ऐसे ले लेकर के हम इसको बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ लास्ट हम ज्वाइन करने जा रहे हैं, तो यहाँ हम ऐसे ये फिर एक दो तीन चार, फिर एक दो। आप इसमें चैन ढीला ही लेंगे, ज़्यादा टाइट हमें चैन नहीं लेना है। चलिए ये राउंड भी पूरा करके दिखाते हैं। देखिए ये हमने ऐसे यहाँ बांध लिया है। अब इस धागे को हम पीछे कर देंगे, पीछे करके ऐसे हम निकाल देंगे ऐसे। देखिए ये Thalposh हमारा रेडी हो गया। देखिए बहुत ही प्यारा बना है, बस बीच में थोड़ा सा सिकुड़न हमारा हो गया है, लेकिन तभी भी अच्छा ही बना है। ये आपको डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और अच्छा लगे तो लाइक करें, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें कि मेरा आने वाला हर वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।